सभी को ट्रिक सेंटर की ओर से गुड मॉर्निंग। चलिए आज आप आपको सिखाते हैं विभाज्यता का नियम। किसी भी संख्या का विभाज्यता का नियम क्या होता है इसको ध्यान से आप समझेंगे तो आज के बाद आपको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा, ध्यान से आप देखते रहेंगे। विभाज्यता का नियम आपका आज का टॉपिक है, ध्यान से देखना है। विभाज्यता का नियम, ये विभाज्यता का नियम है क्या चीज आप समझेंगे। जैसे कोई भी बड़ा अंक आपको मिल जाए, जैसे सात छः पाँच चार तीन दो एक सात तीन दो चार पाँच आठ जीरो, इतना बड़ा आ गया, तो आपको पूछेगा कि यह पाँच से कटेगा कि चार से कटेगा कि तीन से कटेगा कि दो से कटेगा या पंद्रह से या कुछ भी बोलते, तो किस अंक से डिवाइड होगा तो आप देख के आप बता सकते हैं कि इस अंक से डिवाइड होगा। उसी का नियम आज हम बता रहे हैं आपको। सिर्फ आपको ध्यान से देखना है तो आपका सवाल तैयार हो जाएगा। और कंटिन्यू आज वीडियो पूरी तरह आप देख लेंगे तो आपको फिर कभी विभाज्यता का नियम में दिक्कत नहीं होगा और इस पर आधारित सवाल आप आराम से बना सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं विभाज्यता का नियम। तो विभाज्यता का नियम स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला काम आपको करना क्या होता है, ध्यान से देखना है कि विभाज्यता का नियम हम दो से स्टार्ट करते हैं, दो से चलेंगे और कंटिन्यू आपको कंटिन्यू आपको सिखा देंगे जहां तक आप सीखना चाहते हैं सारे के विभाज्यता का नियम आप सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम दो का विभाज्यता का नियम हम चलते हैं। दो के विभाज्यता का नियम क्या है ध्यान से देखना है। दो से विभाज्यता का नियम तुरंत दस मिनट में आपका विभाज्यता का नियम खत्म हो जाएगा, आपको दिक्कत नहीं होगा। दो से विभाज्यता का नियम होगा कि लास्ट में यदि जीरो हो जाए, जैसे seven four five six two, last में जीरो हो गया तो ये पूरा संख्या दो से कटेगा, यानी इकाई अंक आपका जीरो हो गया तो वो दो से डिवाइड होगा। या यहां पर seven eight nine two four, दो चीज याद रखना है कि इकाई अंक आपका जीरो हो गया या फिर दो से कटने वाला कोई भी डिजिट आ गया फर्स्ट अंक, तो वो पूरा संख्या दो से विभाजित होगा। यहां पर देख लेते हैं कि अब लास्ट में जीरो आ गया यानी इकाई अंक जीरो हो गया, तो इसमें यदि दो से हम भाग देते हैं तो पूरा पूरा ये कट जाएगा। और इसमें यहां पर देख लेते हैं कि यहां पर दो से विभाजित हो रहा है इकाई अंक, तो इसमें पूरा संख्या जितने भी है वो पूरा दो से डिवाइड होगा। जैसे कोई दूसरा ले लेता है eight three two five six या नाइन, तो इसका इकाई अंक जो होता है दो से डिवाइड नहीं होता है। इस कारण से इसमें यदि दो से हम डिवाइड करेंगे तो यह पूरा संख्या दो से डिवाइड नहीं होगा। तो आपको समझ में आ गया कि दो से विभाज्यता का फैक्टर दो है। इकाई अंक जीरो होना चाहिए तो दो से कटेगा, या इकाई अंक दो से कटने वाला कोई भी डिजिट होगा तो वो दो से डिवाइड होगा, अन्यथा इसके अलावा कोई भी डिजिट हो जाएगा तो दो से डिवाइड नहीं होगा। तो दो से विभाज्यता का नियम आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे हम चलते हैं तीन से विभाज्यता का नियम। सारे हम विभाज्यता के नियम आपको याद करवा देंगे, चिंता नहीं करना, सिर्फ यहां देखते रहना है। तीन से विभाज्यता का नियम आपका क्या है ध्यान से देखना है।
तीन से विभाज्यता का नियम होता है, सबसे पहले हम बोल देते हैं कोई भी संख्या तीन से विभाजित होगी यदि उस संख्या के सभी अंकों का योगफल तीन से विभाजित हो तो वह पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। जैसे हम यहां पर लिखते हैं, यह हम लिख दिए, कहने का मतलब है कि यह तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा हमको चेक करना है। पहले बताइए कि दो कटेगा कि नहीं कटेगा, आपको पता चल गया होगा दो कटेगा क्योंकि लास्ट में जीरो हो गया, दो कटेगा। तीन का नियम हो गया कि सबका जोड़ आठ दो दस पाँच पंद्रह, पंद्रह प्लस जीरो यानी आठ प्लस दो प्लस पाँच प्लस जीरो, यहाँ पर पंद्रह हो गया, पंद्रह तीन से डिवाइड हो रहा है तो इसको हम बोल सकते हैं तीन से पूरा पूरा डिवाइड होगा, डायरेक्ट हम बोल सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तीन से विभाज्यता का नियम आपका हो गया कि सभी अंकों का योगफल यदि तीन से विभाजित हो तो वह पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। जैसे दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे ये लिख लिए, हम बोलेंगे तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा, तो हम अब चेक करेंगे सात तीन दस पाँच पंद्रह एक सोलह, सोलह को हम तीन से डिवाइड करते तो ये तीन से डिवाइड नहीं होता, तो ये हम बोल देंगे ये तीन से डिवाइड नहीं होगा। तो आपको समझ में आ गया तीन से विभाज्यता का नियम क्या हो गया, सभी अंकों का जोड़। दो से विभाज्यता का नियम हो गया जीरो और टू। अब हम चलते चार से विभाज्यता का नियम। देखिएगा चार से विभाज्यता का नियम आपका क्या होता है, ध्यान से देखना। आज हम याद करवा देंगे, रटा देंगे आपको, आपको दिक्कत ना होगा। चार से विभाज्यता का नियम, चार से हम चलते हैं। चार से विभाज्यता का नियम हम एक बार बोल देते हैं। कोई भी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित हो गई यदि उस संख्या के इकाई तथा दहाई अंकों से बनी संख्या यदि दो चार से विभाजित होते हो तो वह पूरी संख्या चार से विभाजित होगी। यानी कहने का मतलब है कि कोई भी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित होगी यदि उस संख्या के लास्ट दो अंक, यानी लास्ट में जो दो अंक जो होगा उससे जो बना संख्या है चार से विभाजित हो गया तो वह पूरी संख्या चार से विभाजित हो। सपोज that ये हम सोच लेते हैं eight two three five zero seven eight two four, इतना बड़ा संख्या। हम पूछेंगे चार काटेगा कि नहीं काटेगा, तो बस लास्ट में देख लीजिएगा कि चौबीस आया, दो अंक को हम देख लिए, चौबीस हम देख लिए कि चार से डिवाइड हो रहा है, तो यह पूरा संख्या को बोल दो चार काटेगा, बस इतना ही काम करना है और कुछ करना नहीं है। जैसे यहाँ पर हम लिखते हैं तीन दो सात पाँच, यहाँ देख लिए कि पचहत्तर चार से कट रहा है क्या, ये चौबीस को चार से हम भाग दिए तो ये छः बार में कट, कितने बार में कटा इससे मतलब नहीं, लेकिन कटना चाहिए तो ये चार काटेगा। यहाँ पचहत्तर को हमने देखा कि चार से विभाजित नहीं कर रहा है तो यह पूरा संख्या चार से विभाजित नहीं होगा, बस इतना काम करना है। तो चार का नियम समझ में आ गया। दो का नियम क्या था, जीरो और आपका सम संख्या लास्ट में। तीन का नियम था सबका जोड़। चार का नियम हो गया कि लास्ट दो अंक। पांच का नियम हम चलते हैं। पांच का नियम आपका क्या है, ध्यान से देखना है।
देखिए पांच का नियम आपका कहता है, पांच का नियम हम चलते हैं, पांच का नियम आपको बोला जाता है कि वह पूरी संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित होगी यदि उस संख्या का इकाई अंक यदि जीरो हो या फिर पांच हो। यानी कहने का मतलब आपका लास्ट या फर्स्ट अंक जैसे बोलते हैं, इस तरफ से बोलेंगे तो फर्स्ट अंक हो जाएगा, नहीं तो लास्ट अंक होगा। इकाई आइए, कोई भी अंक का इकाई अंक जीरो हो या फिर पांच हो, कोई भी संख्या का इकाई अंक जीरो हो या फिर पांच हो तो वह पूरी संख्या पांच से डिवाइड होगा। जैसे एग्जांपल हम लेते हैं सात तीन दो छः जीरो, जीरो जैसे इकाई में आ गया तो इसको बोल सकते हैं पूरा संख्या पांच से कटेगा। जैसे दूसरा हम ले लेते हैं नौ तीन दो सात पाँच, लास्ट में जैसे पांच देखे तो इसको बोल देंगे पूरा संख्या पांच से कटेगा। इसके अलावा सात तीन दो छः आठ, ये आठ ले लिए पांच से नहीं कटा तो इसको बोल देंगे कि आठ से नहीं कटेगा। सिंपल चीज है। आप समझे दो का नियम, इकाई में जीरो या सम संख्या होना चाहिए। तीन का नियम हो गया सबका जोड़, चार का नियम हो गया लास्ट दो अंक, पांच का नियम हो गया जीरो और पांच। अब छह का नियम चलते हैं। छह का नियम ध्यान देना है कि छह का नियम आपका है क्या। छह के नियम में आपको क्या करना है ध्यान से सुनिएगा। छह का नियम आपका है कि जिस भी संख्या को, हम इसका परिभाषा बोल देते हैं, कोई भी संख्या छह से पूर्णतः विभाजित होगी यदि उस संख्या को यदि दो और तीन विभाजित करता है तो वह पूरी संख्या छह से पूर्णतः विभाजित होगी। यानी कहने का मीन्स यह हो गया कि कोई भी संख्या छह से पूर्णतः विभाजित होगी यदि वह संख्या दो से भी कट जाए या या वह संख्या तीन से भी कट जाए तो वह पूरी संख्या छह से डिवाइड होगा। बस इतना ही काम करना और कुछ नहीं करना। यानी छह का कटने का नियम दो और तीन पर निर्भर करता है। दो काटेगा, तीन काटेगा, तब छोटे छः काटेगा। यदि दोनों में से एक भी यदि फेल हो गया तो हम बोलेंगे छः नहीं काटेगा। बस इतना ही काम करना और कुछ नहीं करना। जैसे सपोज that यहाँ हम आते हैं, यहाँ पर लेते हैं, ये लिख लिए, हम बोलेंगे कि छः डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो इस पर दो और तीन का नियम लगाना है। दो का नियम हम आप समझें कि लास्ट में जीरो होगा तो दो काटेगा। तीन का नियम होता है सबका जोड़, सात तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह हो गया, पंद्रह प्लस जीरो ये हो गया पंद्रह, पंद्रह को ये तीन भी डिवाइड कर रहा है, यानी तीन का नियम भी इस पर लागू हो गया। जैसे दो और तीन का नियम लागू हो गया तो बोल देंगे कि छः का नियम भी लागू होगा, यानी यह पूरी संख्या को छः डिवाइड करेगा। बस इतना ही काम करना है और कुछ नहीं करना है। जैसे अगला एग्जाम्पल लेते हैं, ये लिख लिया। हम बोले छह काटेगा कि नहीं काटेगा, आप बोलेंगे दो काटेगा। हम तीन पर चले, तीन काटेगा कि नहीं, सात तीन दस, दो बारह एक तेरह, तेरह को तीन नहीं काट रहा है, नहीं काट रहा है तो आप बोलेंगे कि इसको तीन नहीं काटेगा। तीन नहीं काटा, दो काटा, तो आप बोल सकते हैं कि छह इसको डिवाइड नहीं करेगा। यानी कहने का मतलब हो गया कि जिस भी संख्या को यदि दो काट दे और तीन काट दे, पूरी तरह उसको काट दे, तो वह पूरी संख्या को छह डिवाइड करेगा। या जिस संख्या में से दोनों में से कोई यदि एक फेल हो जाएगा तो वह पूरी संख्या को छह डिवाइड नहीं करेगा। बस इतना ही काम करना और कुछ नहीं करना। तो आपको समझ में आ गया छह का नियम। अब चलते हैं सात के नियम पर। एक दो बार वीडियो आगे पीछे करके देख लेंगे, आपको याद हो जाएगा। हम यकीन दिलाते हैं कि आप आज के बाद कभी नहीं भूलेंगे। सात का नियम हम आपको बता रहे हैं। देखिए सात का नियम आपका है क्या? सात का नियम है कि कोई भी संख्या सात से पूर्णतः विभाजित होगी यदि वह संख्या एक ही अंकों के छह बार पुनरावृत्त से बनी हो। मतलब कोई भी संख्या सात से पूर्णतः विभाजित होगी यदि वह संख्या एक ही अंकों के छह बार रिपीट, यानी कोई भी संख्या सात से डिवाइड होगा जो एक ही अंकों के छह बार रिपीटेशन से बना हो तो वह पूरी संख्या सात से पूर्णतः विभाजित होगी। यानी कहने का मतलब सात से कटने का नियम, कोई भी संख्या लिखना है, अगर पाँच को लिखना है तो छह बार यदि लिखा रहेगा तो वह पूरी संख्या सात से कटेगा। जैसे आठ लिखते हैं तो छह बार यदि हम लिख दिए आठ को, यह पूरी संख्या सात से कटेगा। जैसे तीन लिख दिए, छह बार लिख दिए तो यह पूरी संख्या सात से कटेगा। यानी इस प्रकार की संख्या आपका सात से कटेगा। बस इसको याद रखना है, सात से कटेगा। लेकिन आप बोल सकते हैं कि यदि 35 को लेते, 35 को लेते, कहां ये सात से कट रहा है, सात से तो नहीं कट रहा है। तो ये आपका जो है नियम जो है 50% आपका सही है और 50% गलत है। तो दूसरा एक नियम और होता है जो कि इस नियम को भी सेटिस्फाई कर देता है। तो हम आगे चलेंगे तो आपको बताएंगे। अभी याद रखना है आपको कि छह बार रिपीट हो गया तो वह पूरी संख्या सात से कटेगा, एकदम पक्का गारंटी कटेगा। या नहीं रिपीट होने वाला जो है वो हम नियम एक और आपको देंगे तो आप उससे समझ सकते हैं इसको। चलिए अगला सवाल हम बताते हैं, आठ का नियम। आठ का नियम ध्यान से समझिएगा। आठ का नियम आपका हो गया, यहां पर ध्यान देना कि आठ का नियम ये चार के नियम के तरह चलता है। आठ का नियम चार के नियम के तरह चलता है। जैसे हम बोलते हैं कि कोई भी संख्या चार का नियम हो गया कि लास्ट दो अंक, चार का नियम क्या हो गया, लास्ट दो अंक। आठ का नियम हो गया कि लास्ट तीन अंक, यानी लास्ट का तीन अंक यदि आठ से कट गया तो वह पूरी संख्या आठ से कटेगा, या लास्ट दो अंक चार से कट गया तो वह चार से कटेगा। आठ का नियम हो गया कि लास्ट तीन अंक जो है आठ से डिवाइड हो गया तो वह पूरी संख्या आठ से कटेगा। जैसे एग्जांपल हम लेते हैं, Seven three two one zero four, ये ले लिए। लास्ट तीन अंक, या फर्स्ट इधर से बोलिएगा तो फर्स्ट तीन अंक, इधर से चलिएगा तो लास्ट तीन अंक जैसे सोचना है। तो यहां पर 104 यदि 8 से डिवाइड कर दिया, 8 से भाग लग गया, हम देख लेते हैं, यहां पर 2 हो गया 24, 8 तिया 24 हो गया, 8 पूरी तरह 104 को काट दिया तो यह पूरी संख्या 8 से विभाजित होगा। इस चीज को याद रखना है। यानी कहने का मतलब यह हो गया कि कोई भी संख्या 8 से कटेगा, यानी उसका 3 अंक डिजिट जो है आपका 8 से डिवाइड हो गया तो वह पूरी संख्या 8 से कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये समझ में आ गया आपको। अब चलते हैं 9 पर, जैसे यहां पर हम ले लेते हैं दूसरा, ये ले लिए, जैसे 243 से लास्ट में आ गया तो 243 में हम 8 से भाग देते हैं, ये 24 हो गया तो शेषफल आपका 3 बच गया, तो ये पूरा पूरी नहीं कटा तो इसको बोल देंगे 8 से नहीं कटेगा, बस हो गया, इतना ही काम करना है। 9 के नियम पर चलते हैं, 9 का नियम आपको बताते हैं, 9 का नियम आपको याद करवाते हैं। उसके बाद लास्ट में अभी कहीं आप जाइएगा नहीं, ध्यान से वीडियो को देखते रहेंगे। लास्ट में एक बार हम चलेंगे आपको याद करवाते हुए, रिपीट कर देंगे पूरे चीज को ताकि आप ध्यान से समझ सकें। 9 का नियम, 9 का विभाज्यता का नियम आपका होता है कि कोई भी संख्या 9 से पूर्णतः विभाजित होगी यदि वह पूरी संख्या का अंकों का योग, यदि उस संख्या के पूरी अंकों का योग यदि 9 से विभाजित हो जाए तो वह पूरी संख्या 9 से कटेगा। यह 3 के नियम के तरह, 3 के नियम में आप समझते हैं कि कोई भी संख्या 3 से विभाजित होगा जब इस सभी अंकों का योग 3 से कटना चाहिए। 9 का नियम हो गया वही, सभी अंकों का योग 9 से कटेगा। 3 के नियम में 3 काटेगा, 9 के नियम में 9 काटेगा, आपका आंसर तैयार हो जाएगा। तो देखिए जैसे ये हम लिख दिए, हम बोलेंगे कि 9 काटेगा कि नहीं काटेगा, सबका जोड़ कर लिए, 7 3 10, 5 15, 5 20, 7 27, ये 27 आपका 9 से डिवाइड हो रहा है तो यह पूरी संख्या 9 से विभाजित हो जाएगा और कुछ नहीं काटा। यानी कहने का मतलब कि कोई भी संख्या को हल करना है, 9 से विभाज्यता का नियम लागू करना है तो वह पूरी संख्या को जोड़ देना है। जोड़ने के बाद यदि 9 डिवाइड कर दिया तो वह पूरी संख्या 9 काटेगा, अन्यथा नहीं काटेगा। बस इतना काम करना है। देखिए यहां पर यह लिख दिए तो 7 3 10 5 15, अगर 15 9 डिवाइड कर रहा है क्या, 15 को 9 डिवाइड नहीं कर रहा है तो इसको बोलेंगे कि 9 डिवाइड नहीं करेगा। यहां पर हम देख लेते हैं कि इसको 3 काट सकता है क्या, तो 15 बटा 3 किया तो इसको 3 काट दिया। यानी कहने का मतलब हो गया कि जिस संख्या का, संख्या के अंकों का योग 9 काट दे उसको 9 डिवाइड करेगा। जिस संख्या के सभी अंकों का योग 3 डिवाइड हो जाए, 3 से डिवाइड हो जाए तो वह पूरी संख्या 3 से डिवाइड होगा और कुछ करना नहीं है, बस इतना चीज समझना है। तो चलते अगला, दस का नियम तो बताने की कोई भी जरूरत नहीं है, लास्ट में आपका जीरो हो गया तो वह पूरी संख्या दस से डिवाइड होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम चलते ग्यारह का नियम। ग्यारह का नियम आपका होता क्या है ये बोल देते हैं। कोई भी संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाजित हो गई यदि उस संख्या के सभी अल्टरनेट अंकों के योग का अंतर यदि जीरो हो गया तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। अल्टरनेट अंकों के योग का अंतर क्या है, जैसे यहां ले लेते हैं, ये ले लिए, हम बोलते हैं कि ग्यारह से ये कटेगा कि नहीं कटेगा, तो इसको चेक करने के लिए अल्टरनेट, इसका अल्टरनेट ये और इसका अल्टरनेट ये, यानी अल्टरनेट का मतलब होता है एक छोड़कर एक, एक छोड़ एक, यानी एक को छोड़िए एक को पकड़िए, एक को छोड़िए एक को पकड़िए। इसका अल्टरनेट ये, इसका जोड़ सात तीन दस, तो दस हो गया, दस प्लस जीरो, पाँच पाँच दस, देखिए दोनों का घटाव जीरो हो गया, तो इसमें यदि ग्यारह से डिवाइड करेंगे आप तो आपका पूरा संख्या ग्यारह से विभाजित हो जाएगा। या इस दोनों का अंतर ग्यारह का गुणज भी हो गया तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगा। इस चीज को याद रखना, या ग्यारह से कट जाए या फिर जीरो आ जाए तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगा। समझ में आपको आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब एक बार हम आपको याद दिलाते फिर से, आप बोलेंगे कैसे, आप इसको सुन के आज के बाद मेरे तरह कैसे बोल पाएंगे उसके लिए हम बोलते हैं, एकदम उंगली पर याद रखना। दो का नियम हो गया, लास्ट में जीरो हो या फिर दो से कटने वाला कोई अंक हो, लास्ट में जीरो हो गया या एक उसका लास्ट जो है सम संख्या हो गया, उसको हम दो विभाजित कर सकता है, इस नियम को याद रखना। दो का नियम हो गया कि लास्ट में जीरो या सम संख्या। तीन का नियम हो गया सबका जोड़, सबका जोड़ तीन का नियम हो गया। चार का नियम हो गया लास्ट दो अंक। पांच का नियम हो गया जीरो और पांच। छह का नियम हो गया तीन और दो। सात का नियम हो गया कि छह बार होना चाहिए कोई भी डिजिट। आठ का नियम हो गया लास्ट तीन अंक। नौ का नियम हो गया सबका जोड़। दस का नियम हो गया लास्ट में जीरो। ग्यारह का नियम हो गया अल्टरनेट अंकों के योग का अंतर यदि जीरो हो गया या फिर ग्यारह का कोई गुणज हो गया तो वह पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। बस इतना चीज याद रखना है। और आप बोलेंगे कि ग्यारह से आगे क्या जाएगा, तो ग्यारह से आगे बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बहुत सारा चीज़ होता है। वो हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे आपको और नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे। तब तक के लिए आज इतना ही रहने देते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक और कमेंट कर सकते हैं। और ये आपका ट्रिक सेंटर Sultanganj का है। अगर आप ऑफलाइन भी क्लास करना चाहते हैं तो ऑफलाइन क्लास भी होती है और ऑनलाइन भी होती है। तो जैसा है, अगर दूर के आप हैं तो ऑनलाइन ही क्लास कीजिए और जो नज़दीक के हैं तो ऑफलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फेसबुक आईडी, व्हाट्सएप आईडी पर थोड़ा कुछ आदमी को सेंड कीजिए ताकि हम अच्छे से अच्छे वीडियो और बना सके। चलिए आज इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में कल आते हैं। कल का नियम तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह कंटिन्यू जहां तक जाना है जा सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।